Thorndike America, Thorndike America, ये क्या लिखा है? Thorndike अमेरिका, यानी कि Thorndike कहाँ के थे? अमेरिका के थे, बस सिंपल से इतना ही लिखा है। तो ये इनकी बारे में कुछ तथ्य हैं, वो जान लीजिए। President of American Psychological Association, president of American Psychological Association यानी कि एपीए ये बोला जाता है। हिंदी वाले भी इंग्लिश वाले भी सेम लिखने वाले हैं इसको, इसमें कोई और तरीका नहीं है। प्रेसिडेंट थे, है ना, प्रेसिडेंट थे, ये कमीशन है साइकोलॉजिकल एसोसिएशन का, वहां पे ये Thorndike क्या थे? प्रेसिडेंट थे। बट ये कहीं भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, ये फैक्ट है, बस आपको पता होना चाहिए। इसके बाद है फादर ऑफ एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट, यानी कि शैक्षिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? शैक्षिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? शैक्षिक मनोविज्ञान के जनक कौन हुआ बताओ, कौन हुए? Thorndike हुए। एक्सपेरिमेंट ऑन एनिमल्स, यानी कि इन्होंने पशुओं पे अपने एक्सपेरिमेंट्स किए, है ना। हाँ रिचा, इन्होंने किस पे एक्सपेरिमेंट्स किए? पशुओं पे एक्सपेरिमेंट्स किए। एक्सपेरिमेंट टोटल कितने दिन चला था? दस दिन चला था। कितने दिन चला था? दस दिन चला था एक्सपेरिमेंट। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, बेसिक सी चीज है। अब आगे देखेंगे वो कैसे हुआ था, है ना। चलिए, तो एक बॉक्स था, यानी कि एक डब्बा था, और वो पजल बॉक्स था। पजल बॉक्स क्या होता है? मतलब जिसमें आप उलझ जाएं, जिसमें आप उलझ जाएं, सीधा सीधा ना हो, पजल है, कहीं पे घुमाव फिराव है, वहां से आपको होके गुजरना है। एक बुक और लिखी इन्होंने, एनिमल इंटेलिजेंस, जो लिखी थी अठारह सौ अट्ठानवे में। ये मैं इसलिए बता रही हूँ कहीं ना कहीं, क्योंकि आप में से जो लोग देख रहे हैं कहीं ना कहीं केवीएस डी ट्रिपल एस बी की भी तैयारी कर रहे होंगे, तो वो चीज है यहाँ पे अठारह सौ अट्ठानवे बुक लिखी थी एनिमल इंटेलिजेंस, डी ट्रिपल एस बी में पूछ सकता है, केवीएस में पूछ लेगा। स्टिमुलस क्या था, मतलब उद्दीपन क्या था? उद्दीपन क्या होता है मुझे ये बताओ। उद्दीपन क्या था? मछली थी। क्या था? मछली थी। उद्दीपन वो होता है जो भी इस वातावरण में आपको किसी भी तरीके से प्रभावित कर दे, जो भी इस वातावरण में आपको किसी भी तरीके से प्रभावित कर दे। जरूरी नहीं वो प्रभाव हमेशा सकारात्मक ही हो, नकारात्मक भी हो सकता है। कोई आपको कुछ बोल के चला गया, आप बैठ गए, सुनने मेरे को गाली दे के गया आज, ऐसा कैसे चलेगा, है मैं तो थर्ड फ्लोर से कूदने की सोच रहा हूँ। ये सारी चीजें तो क्या होगा उससे? ये स्टिमुलस है, कैसा भी हो सकता है, पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी। जैसे बिल्ली के लिए स्टिमुलस क्या था? फिश थी, मछली थी। अब इसका कैसे कैसे चीजें की गई, अब हम देखने वाले हैं, ध्यान से इस चीज को देखिएगा। इसका नाम दिया गया, वैसे एक बटन है, बट बटन का नाम जो दिया गया था वो लीवर दिया गया था। क्या दिया गया था? लीवर दिया गया था। ये हमारा पजल बॉक्स है, ये इस बॉक्स का गेट है, समझ आया? ये है डोर, ये इस बॉक्स का गेट है और यहाँ ये बिल्ली महारानी, वो भी सफेद रंग की, बढ़िया, है ना। तो ऐसा सफेद रंग नहीं था, पता चले सफेद रंग पकड़ लो। तो ये जो बिल्ली मौसी हैं, ये क्या करती, यहाँ पे इनके लिए एक रख दी गई फिश यानी कि मछली, अभी नहीं रखी गई, बाद में रखी जाएगी। thorndike ने क्या किया, एक बिल्ली को पकड़ा और उस कैट को ले जाकर बंद कर दिया डब्बे में। क्या कर दिया, बंद कर दिया डब्बे में। ठीक बात हो गई, है ना। हाँ, तो क्या होगा अब इस बिल, ये जो लीवर था, अगर इस पे बिल्ली का पैर पड़ गया तो ये गेट खुल गया और बिल्ली आ गई गेट से बाहर। ठीक है, अब बिल्ली को अपने डब्बे में बंद किया है तो छटपटाएगी तो जरूर, तो छटपटा रही थी बट वो कुछ कर नहीं रही थी क्योंकि उसको ना डब्बे में बंद किया था, अपना बैठी थी आराम से। तो thorndike को लगा कि नहीं ऐसे काम नहीं होगा, तो कुछ तो देना पड़ेगा इसको, कुछ लालच देंगे, है ना। और इंडियंस, इंडियंस नहीं कह सकते इसमें, है ना। और इंसान लालच में कितना जल्दी आता है, बहुत जल्दी आता है, है ना। आए हम अभी आए, तो ये भी आ गई। तो यहाँ क्या रखा गया, फिश रखी गई। अब इस फिश की स्मेल आते बिल्ली के कान खड़े हो गए। अब जब इसके कान बिल्कुल एंटीना इसके कतई खड़े हो गए तो क्या हुआ, ये उछल रही कूद रही, नहीं समझ आ रहा, कुछ भी नहीं आ रहा। धीरे धीरे इसका पैर ना इस लीवर पे पड़ा है अचानक। इस लीवर पे इसका जब पैर पड़ा तो ये बाहर आई और अपना ये खा चटके हो गया मामला। लेकिन इसको फिर बंद किया और इसका पैर जब दोबारा पड़ा तब पहली बारी में तो उसको कुछ समझ नहीं आया कि भाई पता नहीं कैसे गेट खुला है। जब इसका पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार जब पैर पड़ा तो इसका पैर पड़ने से ये बिल्ली समझ गई कि इस लीवर को जब जब मैं दबाती हूं तो ये गेट खुलता है और इस गेट के बाहर मुझे क्या मिलता है, खाना मिलता है। वो खाना क्या था, स्टिमुलस था। ठीक बात हो गई। तो बिल्ली ने समझ लिया कि अगर हम लीवर पे पैर दबाएंगे तो यही इसकी चाबी है, ये गेट खुलेगा और मेरे को खाना मिल जाएगा। ये इसने क्या दर्शाया कि अगर हम बार-बार प्रयास करेंगे तो चीजें हमें मिल जाएंगी, है ना। हम्म, इसके बाद और चीजें, तो इसकी स्टेजेस आई, स्टेजेस आई जो कहती है, एक तो है एफर्ट्स, क्या है, एक तो है एफर्ट्स यानी कि प्रयास, है ना, एक तो है प्रयास अपना, एक है असफलता, और एक है प्रयास जब तक करो जब तक सफलता ना मिल जाए। प्रयास तब तक करो जब तक सफलता ना मिल जाए। आप एक चीज को करना प्रारंभ करते हैं, बहुत सारी मुश्किलें आती हैं, बहुत सारी समस्या आती हैं, धीरे धीरे आप गलतियां करते हैं, गलतियां करते करते उसको सुलझाते हैं, सीखते हैं, धीरे धीरे चीजें बेटर होने लगती हैं। और वो क्या होता है, अंत में आपको फेलियर के बाद मिलती है क्या? सफलता। तो फेलियर क्या हुआ? एक पार्ट हुआ कोशिश का, पार्ट हुआ एक मंजिल का, पार्ट हुआ उस राही के, उस रास्ते का, है ना। तो ये क्या चीजें हैं? सबसे पहले स्टेज में हम कह सकते हैं क्या आया? प्रयास। अब आपने प्रयास करना स्टार्ट किया तो आप हुए फेल, कोई दिक्कत नहीं है भाई, समस्या तो आएंगी ही, फेल हुए, लेकिन एफर्ट्स तब तक डाले जाएं तब तक सक्सेस ना मिल जाए, तब तक सफलता हाथ में ना आ जाए। ठीक बात हो गई।